नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Ocid 20 कैप्सूल के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों Ocid 20 आता है जाइडस कैडिला कंपनी का और इसमें जो सॉल्ट है वो है ओमेप्राजोल गैस्ट्रो रेसिस्टेंट कैप्सूल। और इसका एमआरपी तो नहीं मैं बता पाऊँगा क्योंकि ये जो मेरे पास है ये एक सैंपल है, तो इसमें तो दो ही कैप्सूल आते हैं क्योंकि ये एक सैंपल है तो इसके ऊपर एमआरपी नहीं होता है। तो चलिए बात कर लेते हैं इसका यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इसका उपयोग गैस और एसिडिटी को ठीक करने के लिए किया जाता है, जैसा कि आप इस पर देख रहे हैं हाइपर एसिडिटी एंड गैस्ट्रिक्स। तो इसका उपयोग गैस और एसिडिटी को ठीक करने के लिए किया जाता है। साथ ही साथ अगर गैस की वजह से खट्टे डकार आ रहे हैं, छाती में जलन हो रही है, या फिर पेट भरा भरा लग रहा है, पेट में छाले हो गए हैं, या फिर पेप्टिक अल्सर है, या ज़्यादा दवाइयाँ खाने की वजह से गर्मी हो गई है, अंदर छाले हो गए हैं, तो भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। कब्ज़ की प्रॉब्लम को भी ये काफ़ी राहत देती है। साथ ही साथ गले में जलन है, चेस्ट में जलन है गैस की वजह से, गैस की वजह से तो उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसकी जो डोज़ होती है, इसको जो तरीका होता है खाने का वो सुबह होता है, खाली पेट एक कैप्सूल देना चाहिए पेशेंट को और दिया जाता है। और इसको खाने के आधे घंटे के बाद आप खाना वगैरह भी खा सकते हैं। तो इसका 10 दिन से लेके 3 महीने 4 महीने तक भी इस्तेमाल करने को बता सकते हैं। जैसी पेशेंट की कंडीशन होगी उसी दिन उसी प्रकार से इसके डोज को भी बताया जाता है। नॉर्मली इसे 10 दिन तक तो वैसे भी बता ही देते हैं डॉक्टर। इसको, इसको आप अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल ना करें, जब भी करें डॉक्टर की सलाह के साथ ही इस्तेमाल करें, क्योंकि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, नुकसान हो सकते हैं इसको लेने से। जैसे कि इसको लेने से खुजली होना पूरे शरीर में, या फिर चक्कर आना, दस्त लगना, या फिर सिर दर्द होना, मतली मतली आना, घबराहट होना, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आपको अगर एक कैप्सूल लेने से होती है पहले ही दिन से, तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।